Hello students, welcome to my YouTube channel Meducation with Shiva. तो आज के इस वीडियो में हम एक Psychology Fact के बारे में डिस्कस करेंगे। Go slightly wrong, go slightly wrong. इस ट्रिक का यूज़ बहुत सारे लोग करते हैं। इस ट्रिक का एक्चुअल मीन्स ये होता है, या इस ट्रिक में ये करते हैं कि किसी भी पर्सन को थोड़ी सी रॉन्ग इन्फॉर्मेशन या थोड़ी सी गलत इन्फॉर्मेशन दे करके, और गलत इन्फॉर्मेशन जो दे रहे हैं वो पूरे कॉन्फिडेंट के साथ देंगे कि बिल्कुल एकदम यही सच है, या यही कहेंगे कि यही अंतिम सच है, और इस इन, इन गलत उस गलत इन्फॉर्मेशन को इतना कॉन्फिडेंट के साथ बोलेंगे, इतना कॉन्फिडेंस के साथ कि सामने वाला अपना राइट इन्फॉर्मेशन या अपनी चीज़ें उससे रिलेटेड वो जो चीज़ें जानता हो या राइट इन्फॉर्मेशन जो उसके पास हो वो उसे आपको बता दे। यानी कि गो स्लाइट स्लाइटली रॉन्ग जो तरीका होता है, इसमें क्या करते हैं कि हम किसी को कोई गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं और गलत जो गलत इन्फॉर्मेशन या फिर हम जो चीज़ उसे बता रहे हैं वो इतना कॉन्फिडेंस के साथ उसे बताएंगे, इतना कॉन्फिडेंस के साथ वो बोलेंगे कि हम उस पर्सन से जो राइट इन्फॉर्मेशन हमें चाहिए या जो हम उस पर्सन से जानना चाहते हैं वो ईजिली हम जान लेते हैं। ठीक है, जैसे कि एग्जांपल में आप ये देख सकते हैं कि जैसे कि अगर मुझे अपने किसी दोस्त का या किसी चीज़ का, जैसे आस पड़ोस में ही ज़्यादा होता है, जैसे कि पड़ोस की जो आंटी होंगी या पड़ोस के जो लोग होते हैं उनको अगर अपने पड़ोसी के बच्चों के बारे में जानना है, जैसे कि एग्जाम्स के टाइम चलेंगे, फिर जब रिजल्ट आएंगे तो पड़ोस वाली आंटी आएंगी, पूछेंगी अरे आपकी बेटी तो टॉप की होगी, और वो इतने कॉन्फिडेंस के साथ बोलेंगी, इतने कॉन्फिडेंस के साथ कि जैसे कि हाँ एकदम यही उनको यही उन्होंने यही सुना है कि हाँ उनकी पड़ोसन की बेटी जो है वो टॉप की है, क्योंकि उनको ये जानना है कि उसका नंबर कितना आया है, वो पास हुई या फेल हुई है। तो वो एकदम कॉन्फिडेंस के साथ बोलेंगे कि आपकी बेटी तो टॉप की है। तब सामने वाली पर्सन या फिर जो उस बच्ची की माँ होंगी या जिस पर्सन से वो कह रही होंगी, वो वो महिला या वो पुरुष जो होगा उसे कहे, उस, उनसे कहेगा कि नहीं नहीं मेरी बे, मेरी बेटी पास हो गई है, उसके इतने नंबर हैं, इतने परसेंटेज आए हैं, इतने इस सब्जेक्ट में इतने नंबर आए हैं, मतलब सारे डिटेल्स उनको दे देगी। I hope आप लोग समझ रहे होंगे। तो यानी कि गो स्लाइटली रॉन्ग का मतलब ये है इस Psychology Fact के अंदर या इस Psychology trick के अंदर ये होता है कि अगर हम किसी को कोई गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं और वो बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ देते हैं, जिससे कि वो पर्सन बिल्कुल यकीन कर लेता है और उसके अंदर उससे रिलेटेड जो राइट इन्फॉर्मेशन होती है या उसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन होती है उससे रिलेटेड वो हमें बता देता है। ओके, तो यानी किसी पर्सन को गलत इन्फॉर्मेशन देना बिल्कुल पूरे कॉन्फिडेंस के साथ और सामने वाला अपनी उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको बता दे, वो कहलाता है गो स्लाइटली रॉन्ग।
दूसरा एग्जाम्पल हम ये देख सकते हैं कि जैसे कि जो बच्चे, क्या होता है कभी कभी कि कुछ पेरेंट्स होते हैं काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं, मतलब मोस्टली तो पेरेंट्स स्ट्रिक्ट ही होते हैं, तो अपने बच्चों, उनके बच्चे अगर बाहर पढ़ रहे हों, घर से दूर हों, तो अपने बच्चों को फ़ोन करेंगे, कहेंगे कि तब बेटा खूब घूम रहा है तू तो, मैंने तो सुना कि तू आज थिएटर गया है, मूवी देख रहा है, रोज़ के रोज़ तेरी मूवी शो चल रहे हैं। तो बच्चा अगर मान लीजिए गया हो तो वो तो डर गया, भाई इनको कहाँ से पता चल रहा है। या फिर अगर बच्चा नहीं गया है, मार्केट वार्केट में घूम रहा है या मूवी थिएटर के सामने हो, तो वो तो डर गया। तो फिर वो क्या करेगा, जब वो ये बात सुनेगा तो ये कहेगा नहीं पापा मैं तो ऐसा कुछ नहीं है, मैं बस दोस्तों के सामने उस तरफ गया था, मैं थिएटर नहीं गया था, मैं उस तरफ बस घूमने गया था, मैं तो बस मार्केट गया था। मतलब कि वो अगर अपने हॉस्टल या अपने रूम, अपने कॉलेज जो भी हो जहाँ रहता हो, उससे बाहर गया हो, मार्केट ही गया हो, घूमने ही गया हो, तो यानी कि वो उनको सही इन्फॉर्मेशन देगा कि पापा मैं मार्केट गया था, सामान लेने के लिए गया था, दूध लेने के गया, के लिए गया था, चाय के लिए गया था, या फिर जो चीज़ के लिए वो गया हो उनको राइट इन्फॉर्मेशन देगा कि नहीं पापा मैं इस चीज़ के लिए नहीं गया था, मैं थिएटर नहीं गया था, मैं सिर्फ ये सामान खरीदने के लिए बाहर गया था। यानी कि उस उनके जो पिताजी हैं बच्चे के, उन्होंने ये जानने की कोशिश की कि उनका बच्चा कर क्या रहा है वास्तव में, तो उन्होंने एक रॉन्ग इन्फॉर्मेशन दिया कि तू तो थिएटर घूम रहा है, देखने थिएटर में मूवीज़ देखने जा रहा है। तो बच्चा राइट इन्फॉर्मेशन देगा कि नहीं पापा ऐसा नहीं है, मैं तो बस मार्केट गया था ये सामान लेने, ये, ये सामान हमको लेने थे इसलिए हम मार्केट गए, मैं मार्केट गया था। तो ये भी एक तरीका होता है जो लोग इस तरीके को यूज़ करके लोगों से इन्फॉर्मेशन निकाल लेते हैं, जो उन्हें जानना होता है, जो उनका पर्पज़ होता है, उस पर्पज़ को फुलफिल करने के लिए इस तरीके का यूज़ काफ़ी ज़्यादा होता है। ज़्यादातर इस तरीके का यूज़ रिश्तेदार करते हैं अपने रिश्तेदार के बच्चों को जानने के, मतलब उन रिश्तेदार के बच्चों के बारे में जानने के लिए। आई होप आपको समझ में आया होगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ Like करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.